गाउं में पत्थरों की बीच कुछ हलचल देखकर लोग रुके तो वह आश्चरिय चकित हो गए जिहां वहाँ छे फीट लंबे दो नाग आपस में लड़ाई कर रहे थे करीब दो घंटे तक यह लड़ाई चलती रही और अंत में दोनों नाग वहाँ से गायब हो गए ये नजारा राजस्थान के दोसा जिले में देखने को मिला दोसा जिले के समी परवती गाउं खेडली में रविवार की दोपहर नागों के भीच संगर्श देखने को मिला जिहां गाउ में ही पत्थरों के धेर में दो नाग आपस में एक दूसरे से लड़ते हुए नज़राए एक नाग पीला तो दूसरा काले कलर का था दोनों करीब 6-6 फीट लंबे थे आपस में लड़ाई शुरू हुई तो करीब 2 घंटे तक लड़ते रहे इस तरह नागों को लड़ता देख तमाशा देखने वालों की भीड जुटके तमाश भीन लोग मुबाइल से वीडियो बनाने लगे और नागों की लाइव लड़ाई को अपने मुबाइल कैमरा में कैद करने लगे करीब 2 घंटे तक नागों की बीच ये संघर्ष चलता रहा लेकिन 2 घंटे बाद भी ना तो कोई नाग हारा और ना ही कोई नाग जीता आखिरकार दोनों नाग पत्थरों के अंदर अलग-अलग जगह पर चले गए तो दोस्तों आपको इस बाद में क्या है कहना हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको इन्यूस पसंदाई तो लाइक और शियर करें डिली ट्रानिक न्यूस के रिपोर्ट सब्सक्राइब कीचे हमाया चैनल लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए